Good afternoon, you all. So today our topic that is the Russian Revolution. इससे पहले वाले वीडियो में रिवोल्यूशन का मतलब बताए और Russian revolution generally two event को कवर करते February revolution and October revolution that means two event February का रिवोल्यूशन और October revolution दोनों को मिला करके Russian Revolution बनता है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को बताए थे। सो, यहाँ पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि फेब्रुअरी रिवोल्यूशन जो है वो तो टॉपिक अभी बचा है ही, ठीक है, जस्ट हम लोगों ने डिफाइन किए, और October revolution भी बचा ही है, जस्ट हम लोगों ने डिफाइन किए कि Russian Revolution किसको कहता है। तो यहाँ पर आंसर था टू इवेंट्स को, February revolution and October revolution, ठीक है। सो, अब वो रिवोल्यूशन के बारे में तो डिस्कस करना बाकी ही है, तो उससे पहले हम लोग ये जानना जरूरी है कि रसिया का जो Society का सेटअप कैसा था, रसिया का economy किस पर डिपेंडेंट था रिवोल्यूशन से पहले, अर्थात ये जो रसिया का economy कंडीशन और रसिया का सोसाइटियल Society का जो सेटअप जो है किस हद तक रिस्पॉन्सिबल है वहाँ पर रिवोल्यूशन होने के लिए, तो उस चीज़ पर अब हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। So first of all economy and society में देखेंगे बिगिनिंग ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी तक, बिगिनिंग ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी तक रसिया का 85% पॉपुलेशन जो है, दैट मीन्स ट्वेंटी सेंचुरी का बिगिनिंग मतलब 1901 से ट्वेंटी सेंचुरी बिगिन होते हैं। सो बिगिनिंग ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी में रसिया में जो है 85% पॉपुलेशन जो है ये एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट थे। जैसे कि प्रेजेंट डे में देखेंगे इंडिया में ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है, उसी तरह से रसिया में भी ट्वेंटी सेंचुरी का बिगिनिंग तक 85% पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट था। और उसका कंपैरिजन में अगर हम, अ, यूरोप का ही दूसरा कंट्री जैसे कि फ्रांस को देखेंगे, जर्मनी को देखेंगे, तो वहाँ पर जो है एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट पॉपुलेशन जो है 40% और 30% ही है। दैट मीन्स यूरोप का बाकी कंट्री में, यूरोप का बाकी कंट्री में एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट पॉपुलेशन जो है कम था, बट रसिया में एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट पॉपुलेशन ज़्यादा था। दैट मीन्स ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर ही करते थे। Okay, industry was found in pockets. कहने का मतलब कि रसिया में जो इंडस्ट्री था हर जगह तो नहीं था, कुछ ही जगह पर इंडस्ट्री था और कुछ जगह पर था तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा था। दैट मीन्स मैक्सिमम इंडस्ट्रीज जो है कुछ स्मॉल एरिया में ही कंसंट्रेट था। और कहने का मतलब ही जैसे कि यहाँ पर आप देखिए सेंट पीटर्सबर्ग और मॉस्को जो है ये एरिया में ही था सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज वगैरह, और बहुत इंडस्ट्री था ये एरिया में, और बाकी एरिया में जो है इंडस्ट्रीज वगैरह नहीं था। ओके, हाँ, और इसी तरह से रसिया में जैसे ही रेलवे का नेटवर्क एक्सपेंड होने लगे, और क्या जैसे रेलवे का नेटवर्क एक्सटेंड होने लगे और फॉरेन इन्वेस्टमेंट वगैरह भी वहाँ पर बढ़ने लगा, तो वहाँ इंडस्ट्री वगैरह भी इंक्रीज हुआ, जैसे कि कोल का प्रोडक्शन वहाँ पर डबल हो गया और इसी तरह से आयरन एंड स्टील का प्रोडक्शन और क्वाड्रप मतलब फोर टाइम्स बढ़ गया। और होता भी है जैसे कि रेलवे वगैरह का लाइंस वगैरह एक्सटेंड होने के कारण इंडस्ट्री वगैरह को सेटअप करने में आसान हुआ ना, ट्रांसपोर्ट में आसान हुआ, तो और इसीलिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ा, इंडस्ट्री बढ़ा, ठीक है, यही चीज़ हुआ वहाँ पर। Okay, most industry was private property of industrialist. अब इंडस्ट्री जो ओन कर रहे थे आ, वो वहाँ पर इंडस्ट्री ओन करने वाले लोग कौन थे, तो इंडस्ट्री क्या गवर्नमेंट का अंडर में था या तो प्राइवेट इंडिविजुअल्स रन कर रहे थे इंडस्ट्री। तो ये देखेंगे तो रसिया में ज़्यादातर इंडस्ट्री जो है उस समय प्राइवेट इंडिविजुअल्स रन कर रहे थे, ठीक है। But government supervised large factory to ensure minimum wage and limited hours of work. But government जो है वो जो प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट लोग जो इंडस्ट्री रन कर रहे थे वहाँ पर लेबर का एक्सप्लोइटेशन न हो, लेबर का वेज जो है आ, सही आ, वेजेस मिले लेबर का, इसीलिए गवर्नमेंट उसको सुपरवाइज करती थी। दैट मीन्स फैक्ट्री वगैरह का वर्क टाइम को प्लस वेज को गवर्नमेंट सुपरवाइज करते थे, गवर्नमेंट कंट्रोल करते थे। जैसे कि प्रेजेंट इंडिया में भी देखेंगे तो बहुत सारा यहाँ पर प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ वगैरह जो है और गवर्नमेंट का यहाँ मिनिमम वेज एक्ट जो है वो फॉलो करना होता है, जिस मिनिमम वेज एक्ट के तहत जो है वर्कर्स को कितना वर्क का ड्यूरेशन जो है, वर्क का ड्यूरेशन प्लस वेजेस क्या होना चाहिए, ये सभी में इन लोगों को थोड़ा सुविधा मिलता है। Okay, in craft units and small workshop working day was some time fifteen hours. और बात करेंगे छोटा छोटा इंडस्ट्री वगैरह को वहाँ का, तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज वगैरह अगर बात करेंगे तो रसिया में भी उस समय क्या था कि वर्किंग आवर्स फिफ्टीन आवर्स से भी ज़्यादा भी होता था। और बड़े बड़े इंडस्ट्री का बात करेंगे तो वहाँ पर जनरली गवर्नमेंट का कंट्रोल था। ओके, और workers, one minute, workers divided by skill. और वर्कर्स का भी बात करेंगे वहाँ पर डिफरेंट कैटेगरी के वर्कर्स थे, जैसे कि metal worker of Saint Petersburg considered themselves aristocrats. जैसे कि मेटल को वर्क करने वाले, ठीक है, आयरन स्टील इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग जो है ये लोग अपने आप को aristocrats among the workers, workers में भी अपने आप को ये लोग हाई लेवल का वर्कर्स समझते थे, ठीक है। और ये इसीलिए क्योंकि इन लोगों का वर्क जो है, ऑक्यूपेशन जो है, demanded more training and skill. That means ये आयरन स्टील में जो काम करने लोग जो है इसको ज़्यादा ट्रेनिंग एंड स्किल का ज़रूरत पड़ता था, इसीलिए यहाँ पर काम करने वाले लोग जैसे कि सेंट पीटर्सबर्ग में काम करने वाले लोग अपने आप को वर्कर्स का कैटेगरी में देखेंगे तो एरिस्टोक्रेट समझते थे ये लोग। ओके, और दूसरी तरफ women made of 31% of factory labour, women भी वर्किंग करते थे वहाँ पर फैक्ट्री वगैरह में, और 31% जो है वुमेन वर्कर्स थे वहाँ पर, but they were paid less. But जैसे कि प्रेजेंट डे इंडिया में भी होता है, वुमेन्स को वेज कम मिलता था, between half and three quarters of men's wage. That means men का जितना सैलरी मिलता है उससे आधा या तो उससे थोड़ा ज़्यादा यही सैलरी वुमेन को मिलता था सेम काम में भी। Okay, division among workers showed themselves in dress and manners too. अब वर्कर्स में भी डिफरेंट कैटेगरी था, ये इन लोगों का जो कपड़ा कपड़ा से भी मालूम पड़ता था ये, ठीक है, कि वो लेबर्स में भी वर्कर्स में भी डिफरेंट कैटेगरी था। Okay, but despite divisions workers did unite to strike work for their right. But ऐसा नहीं है कि डिफरेंट कैटेगरी का वर्कर्स होते हुए भी, जैसे कि सेंट पीटर्सबर्ग में काम करने वाले वर्कर्स ने अपने आप को एरिस्टोक्रेट्स ये लोग समझते थे, दैट मीन्स वर्कर्स में भी डिफरेंट कैटेगरीज वगैरह होते हुए भी, डिफरेंट ग्रुप्स होते हुए भी, डिफरेंट लेवल्स होते हुए भी ये लोग एक साथ दैट मीन्स यूनाइट होते थे। जब कोई स्ट्राइक करना होगा, अपना राइट के लिए लड़ना होगा, तो ये लोग यूनाइट होते थे, ठीक है। और इसी तरह से ये तो हुआ शहर का बात, फैक्ट्रीज वगैरह ज़्यादा शहर एरिया में होता है ना। और कंट्री साइड का बात करते हैं, दैट मीन्स गाँव एरिया का। In the countryside peasants cultivated most of the land. ज़मीन पर खेती करनी करेंगे पेजेंट्स ही करेंगे ना, बट ज़मीन किसका अंडर में होता था? नोबेलिटी क्राउन, ठीक है, nobility crown and orthodox church. Church के पास तो बहुत ज़्यादा ज़मीन होता ही था उस समय, चर्च का पास, नोबिलिटी का पास, क्राउन का पास, ये ज़्यादातर ज़मीन इन्हीं लोगों का कंट्रोल में रहता था। दैट मीन्स इसका मालिक ये लोग होते थे, किंतु काम करने वाले लोग पेजेंट्स होते थे, ठीक है। और रशिया में देखेंगे, और peasants wanted land of nobles to be given to them. तो अब नोबल्स लोग से रशिया का पेजेंट्स चाहते थे कि नोबल्स के अंडर में जितना भी ज़मीन वगैरह जो है, ये ज़मीन किन को मिलना चाहिए, वर्कर्स को मिलना चाहिए। वर्कर्स मीन्स वहाँ का पेजेंट्स को मिलना चाहिए, वहाँ का पेजेंट्स का ये डिमांड था, ठीक है। और इसीलिए they refuse to pay rents, और इसीलिए लोग रेंट पे करना भी ये लोग मना कर दिए, ये लोगों ने रिफ्यूज़ कर दिए। And even murder landlord, landlord को भी कहीं कहीं मर्डर भी कर दिए। दैट मीन्स ये लोग रिवोल्ट करना शुरू कर दिए थे, जैसे कि वहाँ पर एक्सप्लोइटेशन कर रहे थे नोबिलिटी, दैट मीन्स जो ज़मीन का मालिक वगैरह था, क्राउन, नोबिलिटी, ऑर्थोडॉक्स चर्च जो है ज़मीन पर कंट्रोल इन लोगों का था, मालिक ये लोग थे, तो एक्सप्लोइटेशन कर रहे थे पेजेंट्स का। तो पेजेंट्स चाहते थे कि वो लैंड जो है इन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर देना चाहिए, मतलब पेजेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देना चाहिए, और ये लोग उसका रेंट भी देना रिफ्यूज़ कर रहे थे, और कहीं कहीं मर्डर भी किए लोगों ने लैंडलॉर्ड को भी, ओके। और इतना ही नहीं, रशिया का जो फार्मर्स जो है, पेजेंट्स जो है, वो लोग जिस तरह से वहाँ पर कल्टीवेशन करते थे वो कुछ अलग सा है, कुछ यूनिक है। यूनिकनेस क्या था कि they put their land together. ये लोग क्या करते थे कि अपना ज़मीन जो है, दैट मीन्स दस गो किसान है या तो बीस गो किसान है, ये सब कंबाइन होकर के, यूनाइटेड होकर के काम करते थे। दैट मीन्स दस गो वहाँ पर फार्मर्स से दो दो एकड़ ज़मीन होगा तो अगर टेन फार्मर्स का टू टू एकड़ ज़मीन है तो ट्वेंटी एकर्स हो गया। दैट मीन्स सबका ज़मीन ये लोग पुट टुगेदर करके पीरियोडिकली ये लोग वहाँ पर खेती कर, दैट मीन्स कहने का मतलब ये लोग ज़मीन जो है मिल करके खेती करते, जैसे कि को कोऑपरेटिव होकर के खेती करते थे। कहने का मतलब जैसे कि अगर आपके पास दो एकड़ ज़मीन है, आपको ज़मीन को वहाँ पर प्लोइंग करने के लिए या तो हार्वेस्टिंग करने के लिए मशीन वगैरह का ज़रूरत पड़ता होगा, तो उस समय आपको हो सकता है खर्चा वगैरह ज़्यादा लग जाता है, क्योंकि उतना ही प्लोइंग करने के लिए या तो उतना ही इरीगेशन करने के लिए, हार्वेस्टिंग करने के लिए मशीनरी आपको लाना पड़ेगा, तो मशीनरी का चार्जेस वगैरह ज़्यादा पड़ सकता है। तो यही चीज़ अगर डिफरेंट फार्मर्स वगैरह जो है यूनाइटेड होकर के, ठीक है, अगर दस को फार्मर यूनाइट होंगे तो ट्वेंटी एकर्स ज़मीन हो ही जाएगा, तो कोई मशीन लाएँगे हार्वेस्टिंग के लिए, ठीक है, तो उस केसेस में यहाँ पर जो कॉस्ट जो है कम पड़ जाता है। तो ये लोग इसी तरह से काम करते थे, they put their land together, ठीक है, they put their land together periodically and their commune divided. और ये जो ग्रुप जो है, कम्यून का मतलब होता है ग्रुप, ठीक है, मेरे का मतलब ग्रुप होता है। दैट मीन्स ये लोग फर्स्ट अपना ज़मीन को पुट टुगेदर करते थे और उसके बाद ये लोग वहाँ पर पुट टुगेदर करके एक कल्टीवेशन करते थे। कल्टीवेशन के बाद जो भी प्रोडक्शन होता था ये लोग डिवाइड करते थे according to needs of individual families. जो जो ज़रूरत है इन लोगों का, जिस रेशियो में इन लोगों ने वहाँ पर ज़मीन, जिस रेशियो में इन लोगों का ज़मीन होगा, ठीक है, जिस रेशियो में काम करे होंगे उस हिसाब से ये लोग फिर उसको डिवाइड कर देते। ये सिस्टम था रसिया का। ओके, आज के लिए इतना ही, फिर next day after tomorrow. Thank you, bye bye.